हेलो फ्रेंड्स वेल्कम टो एसके लानिंग टेंपल टू डू लार्न अबट जीडिपी और बूस्ट डॉमेस्टिक पोड़ेक्ट तो जीडिपी जानने के लिए हमको चार चीज जानना पड़ेगा एक है सी कैपिरल सी दूसर चीज क्या है दूसर चीज है आई तीसर चीज ह है जी एंड लास्ट चीज है X माइनस ए तो इत चार चीज आपको जानना पड़ेगा जीडिपी जानने के लिए पके तो जीडिपी में हास्ट क्या है सी सी मीन्स काद्जांशन काद्जांशन मिन्स क्या है चीज है जो हम डेली पार्टेस करता है कुछ वह पॉड़क्त उ ह वह गया कोई टीबी पृच्ट एटसेटर प्रोडक्ट हम पार्टिस कर रहा है तो उह है हमारा कंजम्शन डेली हाउस ओलड बढ़ा है जो हम करते हो भी कंज़म्शन अधी प्लास डेली कोई सर्विसीं उस करता जैसे फूर्द सर्विसीं क्लोथिंग सर्विसींग तो एमार have consumption foods clothing और kept Depending our home हैं हमारा 상फ AÜ प्रेश्षुन इस होगा вый 27 तो ज़्युपी झाला होगा सेखेंड जीजें इन्वेस्मेंट आई एन्वेस्टमेंट मतलब क्या है इन्वेस्मेंट आई चीजिसे जैसे बीस्नेस जो इन्वेट करता है। जैसे ज्वेट करता है ज्याधा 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 बिजनेस की इन्वेट் कां बाड़ेगा दिएक relevance है जो GDP को सहहतं करता है और चीजजा मुन muss spending गॉर्मेंट किस चीज में spend करता है जैसे infrastructure में spend करता है health में spend करता है education में spend करता है तो government spending government जतना ज़्यादा spending power होगा government का उतना GDP ज्यादा होगा और लास्ट चीज है X- M X-M मतलब net export export और M means import तो इक्स्पोर्ट जितना ज्यादा होगा अगर इंपोर्ट ज्यादा हो गया बहुर्द सेन ज्यादा आ रहा है तो GDP का ग्रोथ नहीं होगा जीडीप आफ किसी डिपी बढ़न से के लिए उसका प्लिप さ बीने से घुलाई पर गाप आपको जानना पड़ेगा तो कब जैने के अब हम मेरा नेक्स आपको मालूम पड़ेगा real GDP और nominal GDP का difference Thank you friends